परमात्मा से कुछ नहीं छुपा है। एक जंगल में एक साधु महात्मा रहा करते थे। उनकी ख्याति दूर दूर तक कई राज्यों में फैली हुई थी। लोग उनके ज्ञान और समझदारी की वजह से उनसे प्रभावित होकर बहुत दूर दूर से उन्हें खोजते हुए इस जंगल में आ जाया करते थे। एक दिन दो युवक इन महात्मा की खोज में इस जंगल में आ पहुँचे, जहाँ एक बड़े ही सुंदर रमणीय स्थल पर महात्मा अपना गुरुकुल बनाकर रहा करते थे। वे दोनों ही इन महात्मा को अपना गुरु स्वीकार कर उनसे शिक्षा प्राप्त करना चाहते थे। महात्मा कई युवकों को शिक्षा दे चुके थे, लेकिन वे किसी भी युवक को शिक्षा देने से पहले उसकी कसौटी किया करते थे। इन दोनों युवकों को महात्मा ने देखा तो वे उन्हें अच्छे घर से लगे और उनकी परीक्षा लेने की महात्मा ने तय किया। महात्मा ने दोनों युवकों से कहा कि तुम्हें अपना शिष्य जरूर बना लूँगा, लेकिन उसके लिए तुम्हें मेरी एक शर्त पूरी करनी पड़ेगी। युवकों ने महात्मा से कहा कि आप जो भी कहेंगे हमें मान्य है। महात्मा ने गुरुकुल के कमरे में रखे दो कबूतर की मूर्तियां लाकर दोनों युवकों को एक एक थमाते हुए कहा, इन कबूतरों की मूर्तियों को तुम जीवित कबूतर ही मानो और तुम्हें यह करना है कि जब तुम्हें कोई देख ना रहा हो तब तुम्हें इन कबूतरों की गर्दन मरोड़ देनी है। जब तुम ऐसा करने में सफल हो जाओ तो मेरे पास चले आना। दोनों युवकों ने अपने अपने कबूतरों को ध्यान से देखा। दोनों ही कबूतर बहुत सुंदर थे और उन पर बहुत अच्छे से रंग और आकृतियाँ बनी हुई थीं। दोनों के मन में ख्याल आया, इतनी आसान और सरल परीक्षा से गुरुजी हमें क्या सिखाना चाहते होंगे। दोनों ने अपने अपने कबूतर लिए और अलग अलग दिशा में जंगल में चले गए। एक दिन युवक जंगल में थोड़ी दूर गया, जहां एक सुनसान मैदान उसे देखा। उसने चारों तरफ अपनी नज़रें घुमाकर देखा और यह निश्चित करने के बाद कि उसे कोई भी नहीं देख रहा है, उसने अपने साथ लाए कबूतर की गर्दन मरोड़ दी। वह वापस गुरु के पास चला गया। दूसरा युवक भी जंगल में दूसरी तरफ एक सुनसान जगह पर पहुंचा और एक पेड़ के नीचे खड़ा रहकर हर तरफ से नज़रें घुमाकर देखने के बाद जब वह कबूतर की गर्दन मरोड़ने लगा तब उसकी नज़रें अचानक पेड़ के ऊपर बैठे अन्य पक्षियों पर पड़ी, क्योंकि उसे ऐसा करते हुए वे पक्षी देख रहे थे, इसलिए उसने कबूतर की गर्दन नहीं मरोड़ी। युवक थोड़ी देर सोचने के बाद झाड़ियों में छिप गया और वहां पर कबूतर की गर्दन मरोड़ने की कोशिश करने लगा।
लेकिन वहाँ पर भी उसकी नज़र झाड़ियों पर बैठी कीट पतंगे और मक्खियों पर पड़ गई। वहाँ पर भी वह यह काम पूरा ना कर पाया। फिर कुछ सोचने के बाद युवक ने एक ज़मीन में बड़ा सा गड्ढा बनाया और उसमें उतरकर कबूतर की गर्दन तोड़ने लगा। कबूतर की मूर्ति को छूते ही उसने देखा कि कबूतर की आंखें उसे देख रही हैं, इसलिए उसने कबूतर की मूर्ति की आंखें ढक दी। फिर उसने सोचा कि वह खुद तो अपने आप को ऐसा करते हुए देख ही रहा है, इसलिए उसने अपनी आंखों पर भी पट्टी बांध ली। अब वह निश्चिंत हो गया कि ना कोई अन्य प्राणी या कबूतर की मूर्ति या वो खुद भी उसको ऐसा करते हुए देख पा रहा है। वह कबूतर की गर्दन पर हाथ रखकर मरोड़ने ही वाला था कि उसके अंदर से एक आवाज़ आई। वह आवाज़ उसके अंतरात्मा की थी। युवक अब अच्छे से समझ गया था कि गुरुजी इस छोटी सी सरल सी दिख रही परीक्षा से उन्हें क्या शिक्षा देना चाहते थे। युवक बिना उस कबूतर की गर्दन मरोड़े ही गुरु के पास पहुंचा। गुरु के पास जाकर युवक ने गुरु से माफ़ी मांगते हुए कहा कि गुरुजी, मुझे क्षमा कर दीजिए, मैं आपका दिया यह काम पूरा नहीं कर पाया, क्योंकि जब भी ऐसा करने की कोशिश करता तो मुझे कोई ना कोई देख रहा होता। जब मैंने यह सुनिश्चित कर लिया कि बाहरी दुनिया में मुझे कोई देख नहीं रहा, तब भी मेरी अंतरात्मा और वह परमात्मा मुझे देख रहा था, इसलिए मैं इस परीक्षा में पूरी तरह असफल हो गया। महात्मा ने उस युवक को शाबाशी देते हुए कहा कि तुम इस कसौटी में असफल नहीं बल्कि पूरी तरह से सफल हुए हो। इस कसौटी से मैं तुम दोनों को यही सिखाना चाहता था कि हम जो भी कार्य करते हैं वह उस परमात्मा से, उस परम शक्ति से कभी छुपा नहीं सकते। इसलिए हमें कोई भी कार्य उस परमात्मा को ध्यान में रखकर ही करना चाहिए और जब हम ऐसा करते हैं तो हम कभी गलत कार्य नहीं कर पाते।